Hello everyone, this is Rajkamal. आज जिस टॉपिक की चर्चा मैं करने वाला हूं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो स्पेशल मशीन का एक टॉप, टॉपिक है, that is Reluctance Motor. आज इस टॉपिक को समझने के लिए थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन बारीकी से समझिएगा, लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियोस बहुत कंसेप्ट से और रिलेशंस के साथ हम चीज़ों को जोड़ते हुए चले जाएंगे। इस वीडियो के बाद फिर कभी ऐसे टॉपिक्स आपको पढ़ना ना पड़ेगा, इतनी गारंटी है, लेकिन लगातार आप जुड़ के चीज़ों को एक बार जरूर पढ़ लेंगे। आइए पहले मैं बात करता हूँ Reluctance Motor की। हम इसकी चर्चा करेंगे, पहले ये कहाँ से आया, कैसे आया, क्या है, इनके बारे में चर्चा करें। आप जब भी देखोगे इसको एक स्पेशल टाइप के मोटर में हम लोग काउंट करते हैं कि स्पेशल मोटर है, क्योंकि ये इसके वर्किंग कंस्ट्रक्शन या काम करने का तरीका जो थोड़ा डिफरेंट होता है। हालांकि ये मोटर है तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रिकल सप्लाई लेके MECHANICAL काम ही करेगा, लेकिन इसके जो फीचर्स है बाकी जो हम पढ़ते हैं डीसी मशीन, अल्टरनेटर है ना, सिंक्रोनस मोटर, सिंक्रोनस जनरेटर या फिर, अ, इंडक्शन मोटर, उनसे ये थोड़ा सा इसका कंस्ट्रक्शनल फीचर भी अलग होते हैं, इसीलिए इसकी जानकारी अच्छे से लेने की आज जरूरत है। आइए मैं बात करता हूं इसके बारे में। तो पहले आपको सिंक्रोनस मशीन पे चलना पड़ेगा। Reluctance Motor, जैसे कि रिलक्टेंस एक टर्म होता है, फिलहाल मैं एक चीज बताऊं कि रिलक्टेंस यहां पे एक टर्म होता है जो हमने मैग्नेटिक सर्किट में पढ़ा है, उसी से कहीं ना कहीं ये रिलेट होगा। इसके कारण जो टॉर्क डेवलप होगा that is reluctance torque और Reluctance Motor. लेकिन इससे पहले कुछ खास बात को जानना पड़ेगा, that is synchronous machine. हमने सिंक्रोनस मशीन को बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, अल्टरनेटर और सिंक्रोनस मोटर भी पढ़ लिया है, इवन आपको तो हिस्टेरिसिस मोटर भी हमने पढ़ा है ना। एक टर्मिनोलॉजी आया है क्या, Reluctance Motor. अब इसको बारीकी से समझते हैं, एकदम बारीकी से ध्यान रखिएगा। अभी तक आपने सिंक्रोनस मोटर को जो पढ़ा है एकदम बारीकी से थोड़ा समय दीजिए, मैं इतना ही कहूंगा, समय दीजिए, फिर हमेशा के लिए ये आपको काम आएगा, चाहे सेमेस्टर हो, JE हो, AE हो, कंपटीशन हो या फिर आपका डेली लाइफ हो, कहीं भी ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है। आइए अगर मैं बात करूंगा यहां पर, अगर मैं इसकी बात करूं तो अभी तक आपने सिंक्रोनस मशीन में क्या पढ़ा? सिंक्रोनस मशीन में आपने पढ़ा सर सिंक्रोनस जनरेटर एंड दूसरा पढ़ा आपने सिंक्रोनस मोटर, है ना। दो चीज अभी तक आपने पढ़ा, एक सिंक्रोनस जनरेटर, दूसरा सिंक्रोनस मोटर, बेसिक फंडामेंटल में जब आपने मशीन को कहा। दूसरी बात, अगर कोई आपसे ये भी पूछ लेता है sir what is synchronous machine, तो आप कहते हो कि जो सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है वही सिंक्रोनस स्पीड है, यानी सिंक्रोनस स्पीड कहे तो एनएस, और एनएस जो सिंक्रोनस स्पीड होता है वो किन पे निर्भर करता है? खुद सिंक्रोनस स्पीड जो खुद है वो 120 एफ अपॉन पी पर निर्भर करता है। किस पे? 120 एफ अपॉन पी पर निर्भर करता है। तो ऐसा मशीन जो सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है that is synchronous machine. Okay, now अगर मैं इन जनरल बात करूं तो हमने सिंक्रोनस जनरेटर और सिंक्रोनस मोटर ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, है ना। तो ये तो सिंक्रोनस मशीन का बेसिक फंडा था। अगर मैं बात करूं सिंक्रोनस जनरेटर को, इसी का दूसरा नाम क्या है सर? इसी का दूसरा नाम है अल्टरनेटर। क्या है? अल्टरनेटर या थ्री फेज सिंक्रोनस जनरेटर। इसी को क्या बोलते हैं? Three phase synchronous generator. अगर मैं इसको व्यू कराऊं आपको, एक बार इसकी पिक्चर दिखाऊं, तो मैंने कई बार, बहुत बार आपको बताया कि जितने भी पावर प्लांट है, चाहे एनटीपीसी है या थर्मल पावर प्लांट है, इन जगह हम अल्टरनेटर का इस्तेमाल करते हैं जो अल्टरनेटिंग वेव प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। तो अल्टरनेटर चाहे एनटीपीसी हो, thermal power plant, hydro power plant, हर जगह अपन क्या करते हैं, अल्टरनेटर का इस्तेमाल करते हैं, यानी सिंक्रोनस जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं। तो ये एक प्रकार है, ये भी एक क्या जी प्रकार है। तो आप अगर इस पिक्चर को देखने की कोशिश करो तो मैं इस पिक्चर को आपके सामने यहां पे लाके खड़ा कर देता हूं। This is a synchronous generator, this is a synchronous generator. Now about terminology आता है कि सिंक्रोनस मोटर क्या। तो देखिए सिंक्रोनस मोटर की अगर अपन चर्चा करें तो ये सिंक्रोनस मोटर दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। इन जनरल अगर मैं सिंक्रोनस मोटर को क्लासिफाई ना करो तो सिंक्रोनस मोटर ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है, लेकिन जब इसको क्लासिफिकेशन में और जाओ, यानी अगर हम तार जोड़ने की कोशिश करें कुछ स्पेशल मोटर को, तो यहां से हम इसको और भी क्लासिफाई कर सकते हैं। अदरवाइज पढ़ने वाले बच्चा यूनिवर्सल मोटर अलग पढ़ लेता है, हिस्टेरिसिस मोटर अलग पढ़ता है, रिलक्टेंस मोटर अलग पढ़ता है, उसमें स्विच टाइप रिलक्टेंस अलग पड़ता है, सिंक्रोनस रिलक्टेंस अलग पड़ता है। तो क्लासीफाई कर करके पढ़ोगे तो सब मोटर अलग अलग लगेगा, जो कि अपने आप में एक हेडेक सा बन जाएगा। इसी को आसान बनाने के लिए हमने क्या किया, सिंक्रोनस मोटर को हमने दो तरीके से क्लासीफाई किया। वो दो तरीके कौन से हैं, आइए इसकी चर्चा करते हैं। सिंक्रोनस मशीन को दो तरीके से क्लासीफाई किया जा सकता है। एक है double excited motor, double excited synchronous motor, और एक होगा single excited, single excited synchronous motor. अब ध्यान से समझिएगा सर, ये डबल एक्साइटेड मोटर कौन सा है? आपको पता है जब हमने सिंक्रोनस मोटर आपको पढ़ाया, वहां पर इनपुट में सप्लाई तो देते ही है एसी, है ना, लेकिन उसके रोटर पे भी डीसी सप्लाई देते हैं, तभी ना डबल एक्साइटेड मोटर हमने बोला। एक तो सप्लाई रोटर को दिया ही, दूसरा स्टेटर को दिया ही, दूसरा रोटर को भी सप्लाई देते हैं, तभी वो एक सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है। तो इस टाइप को मोटर को अपन क्या बोलते हैं जी, इसको बोलते हैं डबल एक्साइटेड मोटर। और यही डबल एक्साइटेड मोटर को अमूमन बोलचाल की भाषा में सिंक्रोनस मोटर ही डायरेक्ट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Synchronous motor. अगर आपको पिक्चर क्लियर है। अब मैं आपको एक बार ये भी बताऊं जो हमने थ्योरेटिकल चीजें आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है। देखिए डबल एक्साइटेड मोटर कैसा होता है, यानी अगर किसी मोटर को आपने सप्लाई स्टेटर पर दिया ही, साथ के साथ ऐसे मोटर में आप क्या करते हो, एडिशनल, एडिशनल क्या करते हो, रोटर पे भी एक डीसी सप्लाई देते हो। क्या देते हो? रोटर पर भी एक डीसी सप्लाई देते हो। इसीलिए एक एक्साइटेशन तो ये हो गया और दूसरा एक्साइटेशन रोटर पे भी देते हैं, तो दो एक्साइटेशन हो गया। इसीलिए ऐसे मोटर क्या बोलते हैं, डबल एक्साइटेड मोटर। क्या बोलते हैं जी? Double excited motor. तो आपको ये भी दिमाग में होनी चाहिए कि इसी मोटर को बोला जाता है डबल एक्साइटेड मोटर। क्या बोलते हैं जी? Double excited. यहां पे दोनों एक्साइटेड वाला मैंने इसको आपके सामने रख दिया, प्रेजेंट कर दिया। ये ऐसे सर्किट तो मैंने आपके डीसी मोटर में कई बार बनाया, सॉरी सिंक्रोनस मोटर में कई बार बनाया, ऐसा चीजें है ना। आइए थोड़ी सी इसकी चीजों को थोड़े से इधर खींच लेते हैं, इससे क्या होगा, अपने पास स्पेस बचेगा। अपने पास क्या होगा, स्पेस बचेगा, ताकि इनको मैं बेहतर तरीके से और लिख पाऊं। चलिए, तो synchronous machine, synchronous generator and synchronous motor. अब बात करते हैं सिंक्रोनस मोटर की। आइए, सिंक्रोनस, सिंक्रोनस मोटर में एक क्लासिफाई हमने कर दिया डबल एक्साइटेड, जिसमें दो एक्साइटेशन देना हो, और एक है क्या, single excited synchronous machine, synchronous single excited synchronous motor. अब ये सिंगल एक्साइटेड सिंक्रोनस मोटर मतलब जिसमें सिर्फ आप एक ही एक्साइटेशन देते हो, मोटर में सिर्फ सप्लाई दे रहे हो, जैसे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में आप क्या कर रहे हो, एक ही सप्लाई देते हो, ठीक है ना। चलिए, अब सिंगल फेज एक्साइटेड मशीन फिर से क्लासीफाई होंगे दो तरीके से। क्या होगा ये, फिर से कितने तरीके से क्लासीफाई होगा, दो तरीके से। आइए जी इसको समझते हैं। ये फिर से क्लासीफाई होगा दो तरीके से। एक कहलाएगा, एक कहलाएगा, ध्यान से जी ध्यान से, Reluctance Motor. यहीं पे कॉन्सेप्ट आएगा। एक कहलाता है Reluctance Motor, रिलेट करते हैं चीजों को, सब सिंक्रोनस स्पीड से चलेगा। ये भी, ये भी Reluctance Motor भी सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता, दैट्स वाई इसको सिंक्रोनस मशीन से हमने क्लासिफाई किया। तो Reluctance Motor और दूसरा क्या, हिस्टेरेसिस मोटर। हिस्टेरेसिस मोटर भी सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है, ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है इसके बारे में। हिस्टेरेसिस Motor. अगर आपको इमेज पता हो तो मैंने ऑलरेडी हिस्टेरिसिस मोटर के बारे में पढ़ाया और ये इसका प्रॉपर इमेज है। अगर देखो इसमें जो है सिलेंड्रिकल शेप, इसका रोटर कैसा होता है, एकदम सिलेंड्रिकल शेप। जैसे आप इंडक्शन मोटर में क्या देखते हो, केज टाइप, वाउंड टाइप, लेकिन इसमें क्या था, सिलेंड्रिकल टाइप था। आप चाहे तो हमारे हिस्टेरिसिस मोटर की वीडियो देख सकते हो, है ना। इसमें से कुछ भाग होते हैं जो नॉन मेटालिक होते हैं, है ना, जिसपे फील्ड प्रोड्यूस ना हो पाए या फिर वो कंडक्शन जैसा बिहेव ना करे, एडी करंट डेवलप ना हो, और कुछ भाग इसमें हम मेटालिक फॉर्मेट में रखते हैं। तो इन सब चीजों की चर्चा ऑलरेडी हमने हिस्टेरिसिस मोटर में किया हुआ है। नाउ पहले क्लासिफिकेशन को अच्छे से समझिए। दूसरी बात हमने कहा कि हमारे लिए क्या आता है, Reluctance Motor. दूसरी बात हमने क्या बोला, हमारे लिए क्या आता है, Reluctance Motor. नाउ जब आप Reluctance Motor को भी पढ़ने जाओगे तो Reluctance Motor भी दो तरीके से क्लासिफाई होते हैं। एक कहलाता है स्विच्ड Reluctance Motor, जो स्विचिंग के यानी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के थ्रू अलग-अलग समय पर पोल को जनरेट करके रोटर को हम घुमाने की कोशिश करते हैं, उसको बोलते हैं स्विच्ड Reluctance Motor. अगर हम इसकी और क्लासिफिकेशन पे जाएं, इसको और बारीकी से पढ़ना चाहें तो आइए हम इसको और आपको एलिबरेट कर देंगे जी। आइए बाद में इसकी इमेज को दिखाएंगे, लेकिन पहले आप समझिए। अगर इसकी क्लासिफिकेशन को और हम एलिबरेट करें तो ये फिर दो तरीके से क्लासिफाई होते हैं। ये दो तरीके से, एक कहलाता है switched reluctance synchronous motor, switch reluctance, चलिए ना मोटर लिख देते हैं, और दूसरा कहलाता है सिंक्रोनस Reluctance Motor. दूसरा क्या कहलाता है, सिंक्रोनस Reluctance Motor. अब आइए, अब मैं आपको बताता हूं स्विच्ड Reluctance Motor और सिंक्रोनस Reluctance Motor कैसा होगा, समझते जाइएगा। अब यहां तक आपको एक चीज तो क्लियर हो जाएगी, स्विच्ड Reluctance Motor सबका जो एग्जांपल है, शायद थोड़ा सा हैंग कर रहा है, wait a second. Switched Reluctance Motor की अगर मैं बात करूंगा, फिर से हैंग कर गया। अगर मैं स्विच्ड Reluctance Motor की बात करूंगा तो इसमें क्या करते हैं हम, इलेक्ट्रॉनिक्स सर्किट के माध्यम से इसके पोल पर अलग-अलग टाइम में इस तरीके से सप्लाई देते हैं जिससे कि, जिससे कि ये अलग-अलग टाइम में कभी एन यहां बना, कभी एस बना, एन बना, एन बना, तो उस टाइप से पोल का चेंजेज होता है और रोटर लगातार फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का बनाते हैं ताकि उसमें पोल इंड्यूस्ड हो जाए और वो क्या करे, आ, वो क्या करे उसी के साथ घूमने लगे। तो स्विचिंग ऑपरेशन के थ्रू इस टाइप के मोटर चलते हैं, उसको बोलते हैं क्या, स्विच्ड Reluctance Motor. दूसरा सिंक्रोनस Reluctance Motor कहते हैं ऐसे मोटर जो सिंक्रोनस स्पीड को तो फॉलो करे, हालांकि इसमें भी सिंक्रोनस स्पीड फॉलो होगा, लेकिन वहां पर जो हमारा रोटर और स्टेटर होता है, स्टेटर का कंस्ट्रक्शन कैसा होगा, थ्री फेज इंडक्शन मोटर का, ध्यान रखिएगा स्टेटर का कंस्ट्रक्शन कैसा, थ्री फेज इंडक्शन मोटर का, पर रोटर का कंस्ट्रक्शन आपको सिंक्रोनस मशीन जैसा मिलेगा, सिंक्रोनस मशीन जैसा रोटर का कंस्ट्रक्शन मिलेगा। तो यहां पर समझना है अपने को, इन्हीं दो टॉपिक को यहां पे फोकस करना है। Reluctance Motor मेनली टॉपिक रहेगा हमारा, उसमें एक switched motor, switched Reluctance Motor होता है, तो दूसरा सिंक्रोनस Reluctance Motor होता है। तो चलिए अपन इन्हीं दोनों पैरामीटर के साथ इन दोनों चीजों को अच्छे से आज स्टडी करते हैं। देखिए जितने भी मोटर है सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करेगा। आपको मैंने इस हिस्टेरिसिस मोटर भी पढ़ाया, इसमें भी आप देखो इसके starter single phase induction motor जैसा होता है और इसका starter three phase induction motor जैसा होता है। तो स्टार्टर पे थ्री फेज वाइंडिंग भी की जा सकती है और सिंगल फेज वाइंडिंग भी की जा सकती है, पर रोटर का कंस्ट्रक्शन इसका अलग होता है। नो हिस्टेरिसिस लॉस करा के इस टाइप के मोटर का हम वहां पे डेवलपमेंट करते हैं। सो ये भी इस टाइप के मोटर भी किस स्पीड को फॉलो करता है, सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है जी। ये मोटर किस स्पीड को फॉलो करता है, तो चलिए ओवरऑल मैं बता दूं, सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है। सो सिंक्रोनस मशीन हम इसको कह सकते हैं। सिंक्रोनस मशीन को ओवरऑल बोल देता हूं, सिंक्रोनस मशीन को स्पीड को फॉलो करता है, ये सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करता है, है ना। जिस तरीके से अपन डेवलप करा देंगे, स्विच ऑन करेंगे, उस तरीके से ये रोटेशन देगा फुल्ली। ज्यादातर कंट्रोल ऐसे मशीन में मिलता है आपको, है ना। तो Reluctance Motor एक क्या है, सिंक्रोनस स्पीड मोटर है जी, है ना। हिस्टेरिसिस मोटर क्या है, एक सिंक्रोनस स्पीड मोटर है जी, है ना। यहाँ पे सिंक्रोनस मोटर खुद ही एक सिंक्रोनस स्पीड से चलता है जी, सिंक्रोनस स्पीड से चलता है। डबल एक्साइटेड भी क्यों ना हो, ये भी किस स्पीड से चलेगा, सिंक्रोनस स्पीड से चलेगा। अल्टरनेटर क्यों ना हो, सिंक्रोनस स्पीड को फॉलो करवा के इस स्पीड से चलवाते हैं, सिंक्रोनस स्पीड से हम इसको रोटेशन प्रोवाइड करते हैं। So everything is synchronous speed को फॉलो करता है सारे मशीन, सो सिंक्रोनस मशीन करते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे, ऐसा नहीं अलग अलग मोटर पता नहीं कौन कहाँ से आएगा, नहीं, रिलेट करेंगे चीज़ों को। अगर हम देसी नॉर्मल भाषा में कहते हैं तो सिंक्रोनस मशीन में यही मेजरली पढ़ते हैं, लेकिन जब हम पार्ट बाय पार्ट पढ़ेंगे, क्योंकि सिंगल फेज सिंक्रोनस मशीन तो नहीं आया, ये सब ऐसे मशीन है जो सिंगल फेज पे भी ऑपरेट होता है और थ्री फेज पे भी ऑपरेट होता है। तो इस तरीके से सिंगल फेज सिंक्रोनस मशीन के लिए भी ये सब एक बेस्ट एग्जांपल हुआ, जबकि ये सब अपन थ्री फेज पे ही पढ़ते हैं, डबल एक्साइटेड सिंगल और अल्टरनेटर, ये सब थ्री फेज पे वर्क करने वाला है, जबकि इसमें थ्री फेज पे भी करेगा और सिंगल फेज पे भी करेगा, थ्री फेज पे भी करेगा, सिंगल फेज पे भी करेगा, थ्री फेज पे करेगा, सिंगल फेज पे करेगा, थ्री फेज पे करेगा, सिंगल फेज पे करेगा। ओके, सो अब हमने देखा कौन सा मशीन, Reluctance Motor पर हम आ चुके हैं। क्लासिफिकेशन के बाद हम कहां पे आ चुके हैं, Reluctance Motor पे। अब इसके कंस्ट्रक्शन अलग अलग होते हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे अच्छे से अभी। चलिए पहले देखते हैं अब अपन अबाउट Reluctance Motor. हाँ, ये थोड़ा समय दीजिए, हमेशा के लिए समझ जाएंगे जी। अभी तो कहाँ से निकाल के लाए हैं सिंक्रोनस, अभी Reluctance Motor को अपन कहीं से उठा के लाए, निकाल के लाए हैं। So this is Reluctance Motor, Reluctance Motor क्या हुआ, Reluctance Motor. अब Reluctance Motor की अगर मैं चर्चा करूं तो सबसे पहले कहां पे जाऊंगा, इसके कंस्ट्रक्शन पे। कहां पे जाऊंगा, इसका कंस्ट्रक्शन पे। ध्यान से, एकदम ध्यान से Reluctance Motor की कहां पे जाऊं मैं। देखिए पहले चीजों को हम एकदम कॉन्सेप्ट से समझ देंगे, बाद में इसके प्रॉपर पीडीएफ भी आपके लिए अरेंज कर देंगे, ठीक है ना। लैंग्वेज को समझते रहिए, पढ़ते रहिए। लेकिन अब चीजों को देखिए, क्या Reluctance Motor की अगर बात करता हूं सर, Reluctance Motor भी अगर देखें तो कोई भी मोटर होता है तो उसमें आप क्या देखते हो, स्टेटर देखते हो और रोटर देखते हो। तो यहां भी क्या होगा, इस मोटर में भी स्टेटर होता है और इस मोटर में भी क्या होता है, रोटर होता है। समझिएगा एकदम बारीकी से, एकदम क्लियर कर दूंगा जी, है ना। इसमें भी स्टेटर होता है और इसमें भी मोटर होता है। नाउ अब यहां जो बात कर रहा हूं स्टेटर, ये स्टेटर दोनों तरीके से संभव है। कैसे कैसे तरीके से, क्या मैं बोलना चाह रहा हूं समझिए। ये स्टेटर दोनों तरीके से संभव है। ये स्टेटर आपने जो पढ़ा है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का जो स्टेटर आपने पढ़ा है ना, आप वही स्टेटर का इस्तेमाल यहां भी कर सकते हैं। यानी Reluctance Motor का स्टेटर का part single phase induction motor जैसा भी हो सकता है और उसके कंस्ट्रक्शन आपको पता होना चाहिए। क्या करते थे, एक वाइंडिंग देते थे सप्लाई, अगर आपको सिंगल फेज इंडक्शन मोटर याद हो, फिर उस पर मोटर रन नहीं करता था तो डबल एक्साइटेड कर देते थे, डबल एक्साइटेशन देते थे, है ना। यानी दो, मतलब एक्सिलरी वाइंडिंग और मेन वाइंडिंग दो सप्लाई देते थे ना वहां पे, है ना। एक्सिलरी डबल एक्साइटेड नहीं कहे, ऑक्सिलरी वाइंडिंग और मेन वाइंडिंग देके हम क्या करते थे, आरएमएफ डेवलप करते थे। और या फिर इसका construction three phase induction motor जैसा भी आप रख सकते हो। तो ये कंस्ट्रक्शनल फीचर है, है ना, कंस्ट्रक्शनल फीचर है, आप इस तरीके से रख सकते हो। सर इसके स्टेटर की अगर बात करें तो सिंगल फेज वाला कैसा स्टेटर होता है? सर सिंगल फेज वाला आपको मैंने ऑलरेडी, अगर आप ध्यान हो आपको, तो हमने बोला था सिंगल फेज की वाइंडिंग आप एक मेन वाइंडिंग रखते हो यहाँ पे और एक क्या करते हो, ऑक्सिलरी वाइंडिंग रखते हो। सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में एक मेन वाइंडिंग देते हो और एक क्या करते हो, एक्सिलरी वाइंडिंग देते हो। तभी इससे क्या होता है, एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है, इससे भी R M F single phase induction motor में भी। ओके, इसके कंस्ट्रक्शन आप चाहे तो और बेहतर तरीके से बना सकते हो, फिलहाल मैं बताता हूँ। और इन्हीं के कनेक्शंस कहीं ना कहीं अपन यहाँ पर रखते हैं जी, इनके कनेक्शंस इसके साथ होता है और दो ही यहाँ पे मेन सप्लाई सिंगल फेज का है तो एक ही सप्लाई आएगा और इसके कनेक्शन कर देते हैं। वो बात अलग है, ऑक्सिलरी वाइंडिंग को हम आपको पता है अभी सेंट्रीफ्यूगल स्विच से बाद में अलग भी करते हैं, क्योंकि उसी को एक स्टार्टिंग स्विच भी बोला जाता है, यानी स्टार्टिंग मेथड भी बोला जाता है। सो ऑक्सिलरी वाइंडिंग को शुरुआत स्टार्ट करने के लिए अपन तो इस्तेमाल करते हैं, बाद में उसको वो भी हटा देते हैं। सो आरएमएफ डेवलप करना है तो यहाँ पे सिंगल फेज वाइंडिंग को ही दो भाग में क्लासीफाइड कर देते हैं, एक था मेन वाइंडिंग, मेन वाइंडिंग, दूसरा एक्सिलरी वाइंडिंग। एक था मेन वाइंडिंग, एक होता है मेन वाइंडिंग और दूसरा होता है एक्सिलरी वाइंडिंग। ये सब Reluctance Motor के वर्किंग को समझने में आसान करेगा, इसीलिए मैं बारीकी सी चीजों को तक ले जाने की कोशिश कर रहा हूं। Now three phase induction motor बिल्कुल आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, हमने कई बार बताया हुआ है, है ना। थ्री फेज इंडक्शन मोटर का आपको ऑलरेडी मैंने कई बार बताया हुआ है कि इसके स्टार्टर क्या होंगे, इसमें सप्लाई कितने होंगे जाएंगे, थ्री फेज का सप्लाई जाएगा, है ना, थ्री फेज का सप्लाई जाएगा। तो यहाँ भी क्या होता है, एक आरएमएफ डेवलप होता है। यहाँ पे भी क्या होता है जी, एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड। ये सिर्फ और सिर्फ किसकी चर्चा हो रही है, स्टेटर की, इसलिए सिर्फ स्टेटर बनाया हो, रोटर नहीं बनाया, स्टेटर बनाया हो, ठीक है, ओके। तो थ्री आरएमएफ डेवलप होता है। मान लो यहाँ पे ए है फेज और ये बी और ये क्या फेज सी है, ए बी सी फेज के अंदर थ्री फेज सप्लाई देते हैं तब रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है। तो Reluctance Motor का स्टेटर का जो हिस्सा होता है कुछ हद तक आप तो या तो ऐसा रख लो या फिर ऐसा रख लो, ठीक है। तो Reluctance Motor थ्री फेज में भी संभव है और वन सिंगल फेज में भी संभव है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि Reluctance Motor हमेशा सिंगल फेज में होगा, थ्री फेज में भी आप बना सकते हो, इसको डिजाइन कर सकते हो और सिंगल फेज में भी इसको डिजाइन कर सकते हो। नाउ मेन पार्ट जो आता है दैट इज रोटर का पार्ट आता है। यहां पर जो मेन पार्ट आता है रोटर का पार्ट आता है। अब रोटर भी अलग-अलग शेप के यहाँ पे डिजाइन किए जाते हैं। एक तो चूंकि सिंक्रोनस मशीन से निकाला हूं तो प्रोजेक्टेड पोल रोटर यूज होते हैं। यहाँ पे मोस्टली कैसा पोल होता है, प्रोजेक्टेड पोल रोटर होता है। जो आपने मशीन में देखा ना, कैसा projected pole rotor, projected pole rotor, या इसी को और दूसरा नाम से क्या जाना जाता है, सेलिएंट पोल, पोल रोटर। कौन सा, सेलिएंट पोल रोटर। सर ये कैसा पोल का रोटर होता था? अरे ये तो खूब देखे हैं अपन, है ना, अपन ने खूब देखा है इसको। सेलिएंट पोल हो, प्रोजेक्टेड पोल हो, ऐसे पोल के रोटर नहीं देखे हैं क्या? बताइए, ऐसे पोल के रोटर नहीं देखे हैं क्या? देखे हैं सर, सेलिएंटेड पोल, ये सेलिएंट पोल इसको बोलते हैं, प्रोजेक्टेड पोल बोलते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे रोटर को अपन पढ़ते हैं, इसको बोलते हैं प्रोजेक्टेड पोल।
Projected pole rotor. Now इसके रोटर की बात आ गई, लेकिन ये तो मैं बेसिक फंडा बताया कि किसी भी मोटर को स्टार्ट करने के लिए मिनिमम ये क्राइटेरिया होनी चाहिए। मिनिमम ये, मेरी आवाज़ आई हो तो हो पा रही हो, क्योंकि वीडियो एक बार क्या होता है कि बिना आवाज़ का रिकॉर्ड हो गया, बहुत समस्या हो जाती है। इतनी मेहनत करो और फिर वो जीरो बटा सन्नाटा, बिना आवाज़ का तो वीडियो का क्या महत्व है। अब समझिए कि इस टाइप के रोटर होते हैं। अब आपको कि सर इस टाइप के रोटर, हाँ देखे हैं सर इस टाइप के रोटर की बिल्कुल आप देखे हो। ओके, अब आइए जहाँ पे कहीं पे एन पोल डेवलप करवाते हैं, एस पोल, कहीं एन पोल, कहीं एस पोल, इस तरीके से ये रोटेट करता है, है ना, रोटेट करता है। नाउ अभी तो ये जनरल भाषा में बता रहा हूँ कि सेलिएंट पोल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन धीरे धीरे जब अपडेट होता है तो इसके रोटर के कंस्ट्रक्शन ही बिल्कुल बदल जाते हैं। अगर आप देखना चाहो तो मैं उसको भी बिल्कुल दिखाता हूँ। अगर आप इसको एडवांस वर्जन में किया जाए, एडवांस इसको जब रूप देते हैं हम धीरे धीरे, सेलिएंट पोल तो आपको दिखेगा, लेकिन जब इसको एडवांस रूप देते हैं तो इसके रोटर का कंस्ट्रक्शन बिल्कुल चेंज होता चला जाता है। आइए मैं उस पर चलता हूँ। ये देखिएगा, ये देखिएगा, आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि किस किस टाइप का रोटर है। ये देखिए, जब आप जाओगे ना, ये देखिए, इसलिए जब मैं शुरुआत का पेज हमारा था ना, वो उस पर यही रोटर का तो सीन था, Reluctance Motor में ऐसे रोटर का भी इस्तेमाल करते हैं और प्रोजेक्टेड पोल वाला भी रोटर होता है। आइए समझिए, तो अब रोटर इसमें कैसा होता है, इस प्रोजेक्टेड पोल जो कि आप कैसे देखे हो, सिंक्रोनस मशीन में देखे हो, उस पर भलाई की एक आ, क्या करते हैं, पोल का सेट देते हैं ताकि वाइंडिंग आउटसाइड बाहर ना जाए, लेकिन इस पे तो डबल वाइंडिंग होता नहीं, सिर्फ स्टार्टर पे वाइंडिंग होता है, रोटर पे वाइंडिंग होता नहीं, तो इसलिए अपन इस पे क्या करते हैं, पोल को पोलसू जैसा ऐसे नहीं बनाते, यानी इस पे इस तरीके का अरेंजमेंट नहीं करते, यानी इस पे इस पोल पर इस तरीके का अरेंजमेंट नहीं करते, है ना, क्योंकि इस पे नहीं, इस पे वाइंडिंग तो आना नहीं है, इस पे वाइंडिंग नहीं आना है ना। और इवन पोल भी देख रहे हो, ये फिर हम क्या करते हैं, ऐसा ferromagnetic pole magnetic magnetic material रखते हैं जिसपे क्या होता है, एक तरीके से मैग्नेटिक फील्ड का इंपैक्ट आता है और एक टेम्पोररी मैग्नेट बनाने का कोशिश करता है, इसीलिए एन पोल भर दिया हूं। ऐसा नहीं कि ये चुंबक होता है या मैग्नेट नहीं इस्तेमाल करते। जैसे कि एक लोहे को मैग्नेटिक फील्ड के पास रखा जाए तो वो भी क्या होता है, मैग्नेटाइज हो जाता है। क्या होता है, मैग्नेटाइज, और अपोजिट पोलैरिटी के साथ चीजों से अट्रैक्ट होता है। तो उसको आप फिर चुंबक के साथ से हटा भी देते हैं तो मैग्नेटिक गुणधर्म कुछ देर के लिए वो रखता है। क्लियर ना? तो उसी तरीके का बिहेवियर है जिसकी आगे चर्चा करेंगे। नाउ अब मैं बात कर रहा हूं इसके रोटर। देखिए रोटर मेनली कैसा पोल है, प्रोजेक्टेड पोल। लेकिन जब धीरे धीरे इसके और एडवांस किया गया और बेहतर तरीके से किए गए तो ये सबसे सूटेबल रोटर की श्रेणी में आता है। ये हम कह सकते हैं अपडेटेड रोटर है हमारे लिए।
आज के दिन में अपडेटेड रोटर है, सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल होता है, आज के दिन में सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल होता है। अब समझिए सर, ऐसे मोटर को भले ही Reluctance Motor है, क्या है वर्किंग वो भी अपन समझेंगे। ऐसे मोटर आज के दिनों में क्यों इतने इस्तेमाल में लाए जाने लगे हैं, इस टाइप के मोटर का भी बड़ा फिर सिग्निफिकेंट रोल होने लगा है। क्यों? क्योंकि ये इन, देखिए मोटर में अगर इस्तेमाल करें तो हमेशा कौन सा मोटर दिमाग में आता है, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर या फिर थ्री फेज इंडक्शन मोटर, है ना, यही सब दिमाग में आता है। लेकिन ये सब और भी एडवांस हो गए, इफिशियंसी के मामले में उससे भी पाँच सात परसेंट बेहतर, स्टार्टिंग टॉर्क डेवलप करने में उनसे भी बेहतर, है ना। इसीलिए इस टाइप के मोटर का नाउ एडेज बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हो रहे हैं। ऐसे मोटर का भी इस्तेमाल खासकर इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी इसका इस टाइप के मोटर का इस्तेमाल अपन करते हैं, ठीक है ना। चलिए अब मैं यहाँ पे चर्चा कर दे रहा हूँ कि सर इस टाइप के एडवांस लेवल के रोटर हो गए, कैसे रोटर है, तो ये तो जानकारी मिल गई आपको किसके बारे में, एक कंस्ट्रक्शन के बारे में, कि अगर कंस्ट्रक्शन आगे अभी बनाऊंगा कि कंस्ट्रक्शन अगर होगा जब भी दिखेगा इन दोनों में से कोई एक स्टेटर का होगा और इनमें से रोटर का कंस्ट्रक्शन होगा। तो कंस्ट्रक्शन हम इसको बना सकते हैं बेहतर तरीके से, चाहे तो आप सिंगल फेज के लिए बना लो या फिर आप थ्री फेज के लिए बना लो। तो कंस्ट्रक्शन अभी आपको मैंने एक रफ डाटा दे दिया, अब इसके कंस्ट्रक्शन को अगर बनाना पड़े, अब इसके कंस्ट्रक्शन को जब बनाना पड़े तो आइए बना देते हैं जी। आइए एकदम बारीकी से समझिए जी, एकदम बारीकी से कंस्ट्रक्शन को अगर बनाना पड़े तो आइए सिंक्रोनस मशीन टाइप का बना देते हैं, झंझट ही नहीं रहेगा, झंझट ही नहीं रहेगा। आप चाहे तो स्टेटर पे सिंगल फेज का डाल दो या फिर थ्री फेज का डाल दो, कोई इशू नहीं है। अगर मैंने यहाँ किया, एक रोटर इस टाइप से बनाया, दूसरा रोटर यहाँ बना दिया जी। दूसरा रोटर हमने क्या किया, यहाँ इस तरीके से बना दिया, दूसरा रोटर इस तरीके से बना दिया। अब देखिएगा सर, अगर सिंगल फेज ही मशीन हमने बनाना था, सिंगल फेज ही मशीन बनाना था, तो आइए जी, आइए, हमने क्या किया, सिंगल फेज मशीन में क्या करते हैं, कंस्ट्रक्शन देखिएगा एक बार, है ना। सिंगल फेज मशीन में क्या करते हैं, यहाँ पे आपको वाइंडिंग देके पोल बनाते हैं अपन, है ना। एक ऑक्सिलरी वाइंडिंग, एक मेन वाइंडिंग होता है, तो उसको दो भाग में हम स्प्लिट कर देते हैं, ऑक्सिलरी को अलग और मेन वाइंडिंग को अलग, है ना। अगर आपने देखा होगा ऑलरेडी हमने ये सब काम किया हुआ है। अगर मैं कहता हूं कि हमारे पास, हमारे पास मेन वाइंडिंग है, तो मेन वाइंडिंग कुछ इस तरीके से कनेक्ट होता है। आइए, मेन वाइंडिंग कुछ इस तरीके से कनेक्ट होता है, है ना। आइए, ऑक्सिलरी वाइंडिंग भी आपके पास है, ऑक्सिलरी वाइंडिंग भी आपके पास है। अब इनके कनेक्शन इसी के साथ करते हैं, सिंगल फेज ही होता है तो कनेक्शन तो इसी के साथ करना पड़ेगा, है ना। एक को इसके साथ कर दिया, एक को इसके साथ कर दिया, समझ रहे मेरी बात को। अगर आपको करना है तो मान लो एक कनेक्शन इधर कर दिया एक में हमने, है ना, दूसरे कनेक्शन इस तरीके से कर दिया। और यहाँ पे क्या एक तरीके से एक वाइंडिंग के लिए क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच भी होता है। सेंट्रीफ्यूगल स्विच आपको पता है, जब मशीन अपने रेटेड स्पीड यानी 70% स्पीड पर चल जाता है तो उसके बाद चाहे तो आप उसको रिमूव कर सकते हो, एज ए स्टार्टिंग टॉर्क के लिए यूज करते हैं इंडक्शन मशीन में ना। अब समझिएगा, यहां पर अपन क्या करते हैं, जब स्टार्टर पोल आप बनाते हो तो आपको पता है ऐसे करके आप क्या करते हो, है ना, N pole S pole, N pole S pole, इस तरीके से क्या करते हो आप पोल का निर्माण करते हो। लेकिन ये पोल अस्थिर नहीं रहेगा, क्योंकि अल्टरनेटिंग एसी सप्लाई होता है। यहाँ पे सप्लाई कैसा होगा, एसी।
तो दो वाइंडिंग के देने से आपको ये चीज पता होना चाहिए परमानेंट पोल होता नहीं है, ये कैसा पोल रहेगा, ये टेम्पररी पोल तो है, लेकिन जब आप सप्लाई देते हो इलेक्ट्रिकल तो ये कैसा मशीन के अंदर डेवलप होता है, आरएमएफ। क्या होता है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है। क्या होता है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है। अब यहाँ पे बात आती है कि इसके आरएमएफ से इस टाइप के सिंक्रोनस के प्रोजेक्टेड पोल रोटर से क्या फर्क पड़ता है। अब मैं कहता हूं कि ये हमने बनाया स्टेटर, वो भी कैसा, single phase induction motor type, है ना। नाउ ये हमने बनाया रोटर, ये हमने बनाया रोटर, वो भी कैसा, सिंक्रोनस मशीन के projected pole type, projected pole rotor, projected pole rotor बनाया हमने, प्रोजेक्टेड सिंक्रोनस मशीन टाइप, है ना। अब ये सिंक्रोनस स्पीड में घूमेगा। आइए चीजों को समझते हैं, आइए चीजों को समझते हैं। अब ये कैसे घूमेगा, बात को समझिए। देखिए ये जो आपके रोटर रखे जाते हैं, ये किस टाइप के रोटर होते हैं, ये होते हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के। कैसे, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। अब इसके गुण क्या होती है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल क्या होता है, पहले तो इसको समझिए। ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल वो है, अगर इस मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड के अलाइनमेंट में रखा जाए या मैग्नेटिक फील्ड के इर्द गिर्द रखा जाए तो इसके जो डायपोल्स होते हैं वो एक साथ थोड़ी सी फील्ड मिलने के बाद इसके अलाइनमेंट एक साइड हो जाते हैं और ये एक अच्छा चुंबक बनने की कोशिश करता है। मटेरियल तो बहुत सारे होते हैं, क्योंकि जितने भी धातु खासकर मेटल्स या आयरन की भी मैं बात करूं तो इन मेटल्स में क्या होते हैं, नॉन डायरेक्शनल डायपोल्स होते हैं। समझिए नॉर्मली पहले बातों को हमारी समझिए, मैं चाहूं तो एक वीडियो भी रन करके आपको बताऊंगा। चाहे मैं कोई भी एक आयरन लेता हूं, लोहा लेता हूं, अगर मैं कहता हूं ये लोहा है, आयरन है, तो इस आयरन में न जाने कितने हजारों लाखों डायपोल्स के पार्ट बने हैं, हजारों लाखों। ये भी अपने आप में मैग्नेट होता, लेकिन अगर इसके एक यूनिफॉर्म ये अलाइनमेंट होते, इसके डायपोल्स कभी इधर कभी इधर, कुछ के इधर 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 कुछ के इधर, तो इसका रिजल्टेंट जो एन पोल और एस पोल बनने की क्षमता होती है वो जीरो हो जाता। तो ये जो है नॉन डायरेक्शनल, नॉन कोई फिक्स डायरेक्शनल नहीं है, नॉन डायरेक्शनल डायपोल्स है, इसके डायपोल्स है, इसके कारण ये चुंबक नहीं बनता। लेकिन अगर मैं कहता कि ये एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, ये क्या कहता कि एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल वो है जो मैग्नेटिक फील्ड के, वो मटेरियल जो मैग्नेटिक फील्ड के आसपास आके चुंबकीय गुण अपने में एडॉप्ट कर लेता है, यानी मैग्नेटिज्म अपने में क्या करता है, एडॉप्ट कर लेता है। अगर ये कोई मैग्नेट है, अब इसी मैग्नेट को मैं कॉपी करता हूं, दो सेकंड के लिए समझा, इसी को मैं कॉपी करता हूं, अब इसको क्या करता हूं मैं, किसी मैग्नेटिक फील्ड के आसपास ले आया। मान लो यहाँ पे एक चुंबक है, परमानेंट मैग्नेट, एन पोल और एस पोल, ये क्या है, परमानेंट मैग्नेटिक ले आया। तो इसकी क्या होगी, फील्ड ऑब्वियसली जाएगी। इसकी फील्ड क्या होगी, ये देखिए ये क्या होगा, इधर से इधर फील्ड चलेगा इसका। और ये सब फील्ड में जब किसी ऐसे मटेरियल के ला रहा हूं जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, तो क्या होता है, जब इस फील्ड के इर्द गिर्द तुरंत इसके सबके डायरेक्शन यूनिफाइड हो जाते हैं। सब जैसे फील्ड बनाना तो जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है सब क्या होता है, एक डायरेक्शन में अलाइनमेंट हो जाएंगे। सब क्या होंगे, तुरंत एक डायरेक्शन में अलाइनमेंट हो जाएंगे। और एक डायरेक्शन में अलाइनमेंट होने के कारण अगर यहाँ एन पोल है तो यहाँ कौन सा पोल बन जाता है, एस पोल, अपोजिट पोल बन जाते हैं जी। आइए समझिए, यहाँ पे क्या बन जाएगा, एस पोल, एक ही डायरेक्शन में। और यहाँ एन एन है तो यहाँ पे क्या बनेगा, एन, समझिए। और चूंकि इनसाइड द मटेरियल ऐसे भी क्या जाता है, एस टू एन। देखिए इनसाइड द मटेरियल मैग्नेट हमेशा फ्लक्स का फ्लो क्या होता है, एन टू एस। और यहाँ भी क्या हो, एस अगर बनाते हैं यहाँ क्या बना, एन। तो देखिए अलाइनमेंट डायपोल्स इस तरीके से बन गया, सब एक डायरेक्शन में ही डायपोल्स तैयार हो गए। तो ये अब क्या है, फ्लक्स के रास्ता का फ्लो, फ्लक्स के फ्लो के लिए एक अच्छा मीडियम बन जाता है। इसीलिए इसमें मैग्नेटिक गुण बहुत जल्दी आ जाता है, यानी मैग्नेटाइजेशन इसकी बहुत तेजी से होता है। जैसे कि एक लोहे, यानी लोहे को मैग्नेट के आसपास रखोगे तो तुरंत खींच लेगा। क्यों? क्योंकि उस लोहे में मैग्नेटिक फील्ड के इर्द गिर्द रखने पर लोहे में भी अलाइनमेंट इस तरीके से डायपोल्स बन जाते हैं, अलाइनमेंट इस तरीके से हो जाता है कि वहां पर वो एक अच्छा सा चुंबक जैसा बिहेव करता है। और जब किसी चुंबक के नियर बाय कोई मैग्नेट या कोई मटेरियल्स लाओगे लोहा, तो उस पर अपोजिट पोलैरिटी का मैग्नेटिज्म उत्पन्न होता है। अगर यहाँ एन है तो यहाँ क्या बोला मैंने, एस उत्पन्न हो जाएगा। अगर वहां एन है तो यहाँ क्या एस, और यहाँ एन, अपोजिट पोलैरिटी उत्पन्न करा के ये इसको अट्रैक्ट करता है। ये क्या करता है, इसको अट्रैक्ट करता है। ये तो हमारे मैग्नेट के गुण होते हैं जी, ये सब तो अपन बेसिक चीजें अट्रैक्ट करता है, ये सब हमारी बेसिक बातें हैं। चुंबक को इसलिए तो खींच लेता है, यानी कोई लोहा को अगर कोई चुंबक खींचता है तो उसके लिए क्या होता है, क्योंकि लोहा तो चुंबक नहीं है, लेकिन उस लोहे में बहुत जल्दी मैग्नेटिक फील्ड के इर्द गिर्द अगर कोई लोहा आता है तो बहुत जल्दी उसे को मैग्नेटाइज कर लेता है, यानी मैग्नेटिक फील्ड के कारण डायपोल्स इस तरीके से उस पर बन जाते हैं कि वो भी चुंबकीय गुण धर्म को फॉलो करता है और उसे अट्रैक्ट हो जाता है। है कि नहीं? ये सब बेसिक बातें होती है। जबकि लकड़ी अगर रख दे तो क्या ऐसा होगा, या फिर एल्यूमिनियम रख दे तो जल्दी ऐसा होगा कि नहीं, क्योंकि हर मटेरियल में नहीं, जो ऐसा मटेरियल हो जो क्या करे, हमारे फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में होता है कि जो चुंबकीय गुणधर्म या चुंबकनेटिज्म को फॉलो करने वाला बहुत जल्दी हो जाए, उस मटेरियल को बोलते हैं फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। तो ये जो मटेरियल होते हैं रोटर, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के बने होते हैं। एक शॉर्ट में वीडियो भी दिखाता हूं, आपको थोड़ा अंदाजा आएगा, फिर हम इसको बढ़िया से इसको करते हैं जी। एक सेकेंड, क्योंकि हमारा पूरी कोशिश होती है कि आप लोग चीज़ों को बहुत बेहतर तरीके से करें, है ना, ताकि लॉन्ग टर्म तक कभी भी आप इसको अच्छे से समझ पाते हो। एक सेकेंड, ये तो नहीं है जी, एक सेकेंड आने दीजिए, दूसरे वीडियो को चलने दीजिए। ये भी नहीं है जी, रुकिए आने दीजिए, दूसरा और वीडियो को आने दीजिए। शायद यहाँ पे देखने को कुछ मिले, सीखने को मिले।
Did you know that, that synchronous reluctance motors, which were invented in the late
देखिए थोड़ी सी चीज़ों को सीखिए जी। देखिए मैग्नेटिक है, मैग्नेटिक फील्ड में कभी भी लोहा के कील बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं। इसके क्या रीजन होते हैं? क्योंकि जब मैग्नेट, ये कि मशीन ही है Reluctance Motor, ध्यान से समझिएगा, ये मशीन ही है स्टडी में एक्चुअली Reluctance Motor. और रिलक्टेंस कहते क्या कि जब किसी फ्लक्स के पाथ को बहने के लिए अगर हवा मिले तो उस परिपथ का रिलक्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। रास्ते में कोई लोहा मिल जाए तो क्या हो गया, रिलक्टेंस कम हो गया लोहे का, तो फ्लक्स आसानी से गुजरने की कोशिश करता है। कुछ इसी प्रिंसिपल पे ये मोटर काम करता है। तो हम कुछ बात पर बताना चाहते हैं कि अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड है, इसका रिलक्टेंस ज़्यादा है तो फ्लक्स बेचारा कमजोर है, लेकिन अगर रास्ते में कोई लोहा मिल गया ना तो अब वो एक सपोर्ट रास्ता मिल गया, बढ़िया से अब फ्लक्स उधर से गुजरना चाहेगा, तो मैक्सिमम फ्लक्स किसी भी पाथ से गुजरने की कोशिश करता है जिसमें लोहा एक अच्छा मीडियम होता है। इसीलिए देखिए लोहा पे क्या हो गया, ये इस तरीके से लोहा आपका बन गया। जब ये लोहा के अंदर जाएंगे तो देखिए भिन्न भिन्न डायरेक्शन के डायपोल्स होते हैं, इसके एन पोल, इसलिए इसका रिजल्ट ये चुंबक क्यों नहीं होता, क्योंकि इसके डायपोल्स अलग अलग डायरेक्शन में है, रिजल्ट ये चुंबकीय गुण नहीं रखता। लेकिन इसको किसी चुंबकीय क्षेत्र के पास रख दिया जाए तो ये चुंबकीय गुण अपने आप तुरंत एडॉप्ट कर लेता है और किसी चुंबक से जाके तुरंत चिपकता है। तो वही चीज़ें इसमें थोड़ी सी इसके अंदर की बताई गई हैं जिसको आप आसानी से समझ सकते हो, इसीलिए ये किसी चुंबक में जल्दी चिपक जाता है, है ना। अब देखिए जैसे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आया, इसके अलाइनमेंट अलग अलग थे, देखिए यूनिफाइड डायरेक्शन में आ गया ना, इसीलिए इस टाइप के मटेरियल को फेरोमैग्नेटिक मटेरियल कहते हैं, जैसे कि लोहा एक एग्जांपल है। अब देखिए उस फील्ड में क्या हो गया, जब चल रहा था तो एक जगह एस बन गया, एक जगह एन पोल बन गया। अब ये क्या हो जाएगा, इससे फटाक से अट्रैक्ट हो जाएगा। इसीलिए तो कोई लोहा किसी चुंबक से क्या होता है, अट्रैक्ट होता है। तो क्या हुआ, एक सेकंड के लिए समझिए क्यों इससे अट्रैक्ट हुआ। अब एक सेकंड देखो सिंपल भाषा में, सर ये मोटर भी कुछ इसी तरीके से होता है। मोटर क्यों घूमता है, क्योंकि मोटर के पास हमने एक मैग्नेटिक फील्ड को, हमने एक क्या फेरोमैग्नेटिक को रखा और हम परमानेंट मैग्नेट ना रख के इलेक्ट्रिकल सप्लाई जैसे देखिए क्या करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड डेवलप करते हैं, उसी के कारण उसमें रोटेशन आता है। जैसे ये कैसे ये खींचा चला गया, वहां भी कुछ इस तरीके से एक टॉर्क डेवलप होता है जिसको रिलक्टेंस टॉर्क कहते हैं, और इस तरीके से ये चीजें खींची जाती है। आप अगर किसी ने मेजरमेंट पढ़ा होगा तो हम एक बार पढ़ते हैं मेजरमेंट में moving iron instrument. Moving iron में क्या होता है, एक लोहे को मैग्नेटिक फील्ड के आसपास रखते हैं और मान लो ये लोहा, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये लोहा है, जैसे ही सप्लाई आता है ये इसको खींच लेता है। क्यों? क्योंकि लो रिलक्टेंस पाथ को एक्सेप्ट करने के लिए इसको खींचता है और ये खींचेगा ताकि इस रास्ते से वो फ्लक्स को गुजार पाए। और यही सब कुछ बेसिक प्रिंसिपल होते हैं। तो हर चीज़ रिलेट करने की जरूरत होती है ताकि चीज़ों को आप अच्छे से समझ पाए। So this is all about कि मैग्नेटिक फील्ड कैसे किसी लोहे में डेवलप होता है और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का क्या मतलब होता है। तो यहाँ तक आपने चीज़ों को समझा है। अब अपन चलते हैं अपने टॉपिक पे, फिर बात करेंगे इस पे आके। नाउ अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ, यहाँ पे समझने की चीज है, समझिएगा। तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल देने से क्या हुआ कि जब इसके आरएमएफ रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, अब ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बहुत अच्छे से समझा चुका, अब भी नहीं अगर दिमाग में आएगा तो समझिए ये पढ़ना ही बेकार है कि अपन क्या ही कर रहे हैं, है ना। तो क्योंकि हमने हर चीज को बहुत अच्छे से आपको समझाया है। अब यहाँ पे बात को समझिएगा, फेरोमैग्नेटिक, अब ये आरएमएफ क्या होता है सर? ये आरएमएफ क्या होता है कि एक एन पोल, जैसे ये ओवरऑल रिजल्टेंट आरएमएफ घुमा तो एन पोल और एस पोल क्या होता है, लगातार घूमेगा। क्या करेगा? लगातार घूमेगा। ये क्या करेगा? लगातार घूमेगा, उसी को आरएमएफ बोलते हैं। इसके कारण क्या होता है, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जिसमें अलग-अलग डायपोल्स थे, अब किसी एक डायरेक्शन को ये फॉलो कर लेता है, है ना, किसी एक डायरेक्शन को फॉलो कर लेता है, और इसी के कारण ये एक जगह कहीं एन पोल बना और कहीं एस पोल बना। अब ध्यान से, कहीं एन पोल बना कहीं एस पोल बना, तो ऐसे में क्या होता है, ये देखिए किस तरीके से काम करेगा। ये एन यहां बना है, एस इस पे बना लिया, फिर एन यहां बना है, एस यहां पे पोल, हम्म, आपका रोटेटिंग बन रहा है, तो ये जैसे जैसे घूमेगा इसको लॉक करके घूमेगा और ये रास्ता लो रिलक्टेंस पाथ का बना लिया। क्या लिया? लो रिलक्टेंस पाथ का बनाया, और ये एक दूसरे क्या किया, लॉक कर लिया। अब देखिए लो रिलक्टेंस पाथ बनाया एन एस से, अब इसका फ्लक्स आसानी से गुजरेगा, है ना, एन से एस कहे तो इस तरीके से फ्लक्स इसका आसानी से गुजरेगा। ध्यान से समझिए कैसे फ्लक्स गुजरेगा, इस तरीके से फ्लक्स आसानी से गुजरेगा, इस कोर को फॉलो करेगा, इस तरीके से आसानी से गुजरेगा, इस तरीके से कोर को फॉलो करेगा, इस तरीके से। अब ये जैसे जैसे एन एस चूंकि आर एम एफ है वो घूमता जाएगा तो इसको भी लो रिलक्टेंस पाथ के कारण इस रोटर पे जो टॉर्क डेवलप होता है, इसलिए बोलते हैं रिलक्टेंस टॉर्क। क्या बोलते हैं? Reluctance torque. और ये मोटर क्या करता है, घूमना शुरू कर देता है जी। ये मोटर क्या करता है, अब पहले बैक जाते हैं, नहीं तो पिक्चर ही इसका एक गड़बड़ा जाएगा, है ना। ये घूमना शुरू कर देता है जी।
है ना। तो इस तरीके से ये आपका मशीन जो है घूमना शुरू कर देता है, क्योंकि मान लो यहाँ पर ये तो एन एस एन एस आपको दिखा रहा हूं कि पोल डेवलप करने के लिए ये सब है, लेकिन क्या ऐसा पोल स्थिर पोल रहेगा क्या? नहीं, यहाँ पे एक घूमता हुआ पोल रहेगा। अब घूमता हुआ पोल को क्या करेगा, मान लो मैं कहता हूं कि सपोज that, यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे मैं कहता हूं, चूंकि इसमें डाटा इतना ज़्यादा हो गया कि अभी आ, वो होने लगा इसमें। मान लो मैं कहता हूँ यहाँ पे एन पोल डेवलप हुआ, एन पोल है और नीचे में क्या है, एस पोल है। अब ये क्या करता है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के कारण अब इस पे भी जो डेवलप होंगे यहाँ पे एस हो जाएंगे और यहाँ एन हो जाएंगे, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है। और इसके डायपोल्स जो है कुछ इस तरीके से रेडी हो गया, इसके डायपोल्स कुछ इस तरीके से क्या हो गया, रेडी हो गया, कुछ इस तरीके से रेडी हो गया, है ना। और इससे फ्लक्स का लिंक भी हो जाएगा, फ्लक्स का लिंक भी होगा और एक रास्ते से यूनिफाइड फ्लक्स का फ्लो हो जाएगा, है ना। ये फ्लक्स लिंक कर लिया और ये तो घूमेगा, चूंकि ये तो घूमेगा जी, ये घूमेगा तो ये लो रिलक्टेंस पाथ होने के कारण ये भी क्या करता है, इस पे भी डेवलप टॉर्क होता है रोटर पे, और ये भी क्या करता है, घूमने लगता है इस तरीके से। पहले हम सिर्फ दो पोल देके देखते हैं, लेकिन ऐसे में क्या होता है, हमारा लोड एंगल बन जाता है। कभी क्या होता है, चूंकि सिंक्रोनस स्पीड बहुत तेजी से चलता है, रोटर हमारा लैग करने लगता है। इस चीज़ से बचने के लिए एक पोल के बजाय हम टू पोल मशीन के बजाय, यानी एक या यहाँ पोल के बजाय हम चार पोल देते हैं, चीज़ों को और अपडेट करते जाते हैं। अब देखोगे आगे चार पोल के बजाय हम सर्कुलर रोटर देने लगे हैं। ये चीज़ें को अपडेट करते हुए धीरे धीरे चलते जाते हैं और इस तरीके से ये हमारा काम करता है, ठीक है ना। तो ये तो हुआ किसके बारे में, ये तो हम कहते हैं कि इस टाइप का रोटर सेलिएंट पोल रोटर का एक उदाहरण हुआ। लेकिन जब हमने ये भी रोटर आपसे बोला, अगर आप देखोगे इस टाइप, ये तो रोटर तो ऐसा है, हमने आपको ये भी बोला कि एक हम देखते हैं कि रोटर में कहाँ गया रोटर, ये तो हो गया Reluctance Motor का एक example. Now sir switch reluctance motor क्या होता है, ये स्विच Reluctance Motor में आइए समझिए। स्विच Reluctance Motor में क्या करते हैं, चीजें ही हैंग करने लगा है, शायद इसका पिक्चर भी बना होगा, एक सेकेंड, बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टाइम का भी सेविंग हो जाएगा। भाई प्लीज़ हैंग मत करना बस, एक सेकेंड, इसको इतना को तो डाटा सेव तो कर दूं एटलीस्ट, नहीं तो कई बार समस्या क्रिएट कर देता है।
आइए जी, पहले बात को समझिए। स्विच Reluctance Motor जो होता है उसमें क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए हमारा क्या है, स्विच Reluctance Motor है। यहाँ पे एसआरएम आपको लिखा हुआ दिख रहा है, क्या दिख रहा है, एसआरएम मतलब स्विच्ड Reluctance Motor. इसका क्या मतलब है भाई, थोड़ा चल ले एक सेकेंड। इसका ये मतलब है स्विच Reluctance Motor, उसको सप्लाई क्या देते हैं, देखो इनपुट तो दे रहे हैं पर ऐसे इन्वर्टर में कन्वर्टर का इस्तेमाल करते हैं और एबीसी फेज दे रहे हैं, थ्री फेज। अब यहां पर जो पोल होता है, यहां पे आगे मैं बना भी दूंगा, फिलहाल यहीं पे कुछ चीजें आपको समझाता हूं। यहां पे क्या करते हैं ना, यहां पे कुछ इस तरीके से, यहां पे कुछ इस तरीके से अपन इस पे पोल, स्टेटर के पोल पे वाइंडिंग चढ़ा देते हैं। क्या चढ़ा देते हैं, वाइंडिंग चढ़ा देते हैं, ये देखना। और वाइंडिंग चढ़ा देने के बाद रोटर हमारा कुछ इस तरीके से होता है, रोटर हमारा इस तरीके से कुछ रहता है, है ना, उससे साफ अटैच रहेगा, साफ्ट क्या होगा, इससे अटैच रहेगा, ये साफ्ट अटैच रहेगा। अब समझना, इस स्विच Reluctance Motor का मतलब है कि जो इन्वर्टर, चूंकि अपन बैठ के स्विच ऑन ऑफ नहीं करेंगे, ये हमारा पावर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के थ्रू मदद से कभी इस पोल को एनर्जाइज करते हैं, कभी इसको करते हैं, कभी उसको करते हैं, कभी ये एक्टिव हुआ एन पोल एस पोल निकला, कभी ये एन पोल इस पे सप्लाई गया, कभी इस पे गया। इसके थ्रू क्या होता है, जो हम स्विचिंग ऑपरेशन के द्वारा एन पोल एस पोल को रोटेट करवा रहे हैं, कभी इसको ऑन, कभी इसको ऑन, कभी आपने देखा होगा ब्याह शादी में घरों, अ, में कभी, अ, चुम्मा लाइट भुकझुकिया जो बढ़ता है, है ना, अ, लाइटनिंग जो चलता है, उसमें क्या होता है, टाइमिंग का गेम होता है, कभी इसको ऑन, कभी इसको ऑन, कभी इसको ऑन, तो ये लगता अपने को लगता है वो घूम रहा है, है ना, एग्जिट में वो क्या हो रहा है, ऑन ऑफ हो रहा है। तो सिमिलरली यहाँ पे रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड डेवलप ना करा के ऐसे इलेक्ट्रिकल सप्लाई देके पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के मदद से, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस के मदद से कभी इसको ऑन, कभी इसको ऑन, कभी उसको ऑन, तो उस बेचारों को क्या लग रहा है, चुंबक घूम रहा है, और वो क्या करता है, मैग्नेटिक पोल्स इस पे इंड्यूस करा के उसको लो रिलक्टेंस पाथ बना के क्या करता है, वो घूमते रहता है। क्या करता है, घूमते। तो स्विचिंग ऑपरेशन से अगर कर रहे हैं, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस के मदद से करते हैं, तो उसको बोलते हैं स्विचिंग Reluctance Motor.
और जो इंडक्शन मोटर के स्टेटर के अप्लाई से अपन करते हैं, चाहे वो सिंगल फेज हो थ्री फेज, उस कंडीशन में जो रोटर अपना घूमता है वो हमारा रोटर स्पीड सिंक्रोनस स्पीड के बराबर होता है। ऐसे कंडीशन में वो कहलाता है सिंक्रोनस Reluctance Motor. वो क्या कहलाता है जी? Synchronous Reluctance Motor. तो मुझे लगता है कोई ऐसी गड़बड़ी नहीं होगी जो समझ में आए नहीं, क्योंकि ये चीज़ हैंग करने लगा। दूसरे वीडियो में हम और भी चीज़ों को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे रोटर रोटेट्स, एक चीज़ लिख सकता हूँ, rotor rotates with synchronous speed, synchronous speed ns। किस स्पीड से रोटर क्या करता है? रोटेट करने लगता है जी। तो ये ओवरऑल मामला होता है इस मशीन का। बाकी थियोरेटिकल बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिससे हम देखिए DC input is connected to the, अब कोई सर ac_Machine ऐसा नहीं, क्योंकि कन्वर्टर तो ऑब्वियसली कन्वर्ट कर देगा, चाहे आप डीसी इनपुट जो भी दियो, एक्स वाई जेड नथिंग, हम नहीं जानते क्या आप दे रहे हो, जो कन्वर्टर की मदद से उसको कन्वर्ट कर देंगे, तो बात तो इनपुट तो इसको एसी मिल रहा है। लेकिन ये यहाँ पर स्विचिंग ऑपरेशन से अपन क्या करते हैं, फटाफट फटाफट, चूंकि पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस जो आपको जो जब जिसको ऑन ऑफ करना चाहे आप करवा सकते हो, चाहे तो इसके स्विचिंग ऑपरेशन के बारे में हम यहाँ तो एक और पिक्चर आपको दिखा सकते हैं। आइए स्विचिंग ऑपरेशन किस तरीके से होता है, यहाँ पे आएंगे, ये देखिएगा किस तरीके से स्विचिंग ऑपरेशन किया जाता है, किस तरीके से स्विचिंग ऑपरेशन किया जाता है, समझिएगा। अभी और भी चीज़ है इसमें समझने का, रोटर के बारे में अभी तो बताया ही नहीं, रोटर में नई एडवांस टेक्नोलॉजी का रोटर किस तरीके से डिजाइन किए जाते हैं। एक सेकेंड, ये देखिए पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस के मदद से, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस के मदद से ये इस तरीके से कन्वर्टर के अंदर अरेंजमेंट होता है, और जो रोटर में मिलता है, कभी इसको एनएस किया, कभी इसको एनएस किया, कभी इसको एनएस किया, और इस तरीके से पोल लगातार लगता है रोटर को, भाई घूम रहा है तो वो भी क्या करता है, एनएस एनएस अलग पॉइंट के कारण उसको उसके साथ चलते रहता है, है ना। तो लो रिलक्टेंस पाथ को फॉलो करने के कारण वो उसके साथ रोटर हमेशा क्या करता है, घूमते कर रहता है, और उसको लॉक भी कर लेता है, उसको क्या करता है, लॉक भी कर लेता है। नाउ एक बात हम ये समझेंगे कि आज के दिन में इस टाइप का रोटर भी क्यों बनने लगे। आइए मैं इसको समझाता हूँ, आइए मैं इसको समझाता हूँ। आज के दिन में इस टाइप के रोटर क्यों बनने लगे, ये सारा मैं पीडीएफ में ऐड कर दूंगा, लैंग्वेज है चीज़ें और कुछ भी नहीं है इसमें, है ना। आज के दिन में मैं अगर इसकी चर्चा करूं तो ये देखो इस टाइप का रोटर बनने लगा है। फिलहाल मैं इस इमेज को लेता हूँ, थोड़ा सा स्लो हो गया, ऐसा तो कभी करता नहीं है, आज ही इसने कर दिया है।
आप कहोगे सर रोटर कभी ऐसा देखता हूं कभी ऐसा देखता हूं, इसमें क्या लोचा है? तो आज मैं उनको बताता हूं। जैसे कोई भी पोल होता है, कोई भी पोल रहता है, तो मान लो N pole S pole N pole S pole lock करके घूमेगा, तो एन एस एन एस जो इस तरीके का मूवमेंट देता है, ये एन एस एन एस इस तरीके का मूवमेंट देता है, इनके जगह पे अगर मैं बात करूं, मान लो अगर ये कंसंट्रेटेड, यहाँ पे कंसंट्रेटेड वाइंडिंग है स्टेटर पे, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग है, ऐसे कंडीशन में मान लो हमने क्या किया है, एन पोल यहाँ डिजाइन किया है, एस पोल, बहुत सारे पोल है, फिर एन पोल है, एस पोल है, एन पोल है, एस पोल है, एन पोल है, एस पोल है। तो ये देखिए यहाँ पे क्या करता हूँ ना, यहाँ फ्लक्स का रास्ता ही तो चाहिए, ये फ्लक्स इधर से इधर गुजर गया, ये फ्लक्स इधर से इधर गुजर गया, तो फ्लक्स इस तरीके से स्टार्टर, और ये स्टार्टर है, ये रोटर है, ये दोनों गैप है, ये रोटर है, ये स्टार्टर है, तो यहाँ पे फ्लक्स आसानी से आपका लूप बना ले रहा है और ये लॉक भी कर रहा है, आसानी से घूम रहा है। स्टार्टर का फील्ड एनएस एनएस जो फील्ड होगा वो घूमेगा और रोटर भी आपका घूमेगा, और बीच में गैप हो गया, बीच में क्या हो गया, एयर गैप दे दिया, एयर गैप। इससे क्या होता है, इससे क्या होता है, एक पोल दूसरे पोल से लिंक भी नहीं होता, इसका क्या होता है, फ्लक्स इधर से आएगा तो रिलक्टेंस हाई मिलेगा क्योंकि एयर गैप ज्यादा है, और इस वाला फ्लक्स आसानी से घूमने लगता है, आसानी से क्या करता है, घूमता लॉक करता है, आराम से इसको घुमाता है। दूसरा, हीटिंग इफेक्ट भी कम होते हैं, लॉसेस भी कम होते हैं। इस टाइप के मशीन के लॉसेस, रोटर के कंस्ट्रक्शन बनाने से लॉसेस भी मशीन के अंदर बहुत कम होता है, इसीलिए इस टाइप के रोटर का या इस टाइप के मशीन की इफिशियंसी इंडक्शन मशीन की तुलना में बढ़ जाता है। यानी आप कह सकते हो, आ, आ, मैं बोला ना इफिशियंसी पाँच परसेंट के आसपास बढ़ जाता है, है ना। आ, उसके बाद इसकी स्टार्टिंग टॉर्क भी पाँच से सात दस परसेंट तक बढ़ जाता है, तो इसलिए ये मोटर बड़ा यूज होता है। नो सो इसके बारे में ना और कुछ डिटेल्स आपको सेकंड वीडियो में आ जाएगा, क्योंकि ये वीडियो हैंग कर रहा है, तो इसके बारे में मुझे लगता है कि जो ओवरव्यू होना चाहिए ना, एक मशीन क्या होता है, कहाँ से आया, किस तरीके से होता है, इसको अलग-अलग फॉर्मेट में ना सीखने के बजाय एक फॉर्मेट में हम बिल्कुल बारीकी से सीख सकते हैं। So this is about all about today session. उम्मीद करते हैं आपको बहुत हद तक जानकारी मिल चुकी होगी। हम दूसरे वीडियो में इससे को आगे बढ़ाएंगे। Okay, bye bye, take care, thank you.